गोविंदगढ़ उपखंड मुख्यालय पर हर घर तिरंगा रन मैराथन का आयोजन राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय गोविंदगढ़ से किया गया, जो कि विद्यालय से प्रारंभ होकर मुख्य बाजार से रामगढ़ मोड़ होते हुए सीकरी बाईपास से वापस विद्यालय पहुंची। इस दौरान विद्यार्थियों ने जोश देखते ही बन रहा था और विद्यार्थी भारत माता की जय, वंदे मातरम के उद्घोष करते हुए निकले, जिसमें पुलिस थाना गोविंदगढ़ के जवान व्यवस्था बनाते हुए आगे चल रहे थे। साथ ही एन सी सी और एन एस एस के विद्यार्थी सबसे आगे चल रहे थे। हर घर तिरंगा रन मैराथन का आयोजन में तिरंगे की थीम पर रिस्ट बैंड, कैप की व्यवस्था एवं शुद्ध पेयजल की व्यवस्था ई ओ नगरपालिका द्वारा किया जाना था, लेकिन नगरपालिका की लापरवाही के चलते जहां आनन फानन में तिरंगे पहुंच गए, लेकिन तिरंगे के लिए डंडियां उपलब्ध नहीं कराई गई। वहीं हर घर तिरंगा रन मैराथन के समापन के बाद रिस्ट बैंड कैंप पहुंचाए गए। हद यहां हो गई जब मैराथन के लिए पानी की व्यवस्था नहीं की गई और इतने लंबे चलने के बाद बच्चों को पानी तक उपलब्ध नहीं हो पाया और बच्चे पानी के लिए इधर उधर घूमते हुए नजर आए। अध्यापकों ने जैसे तैसे व्यवस्था कर बच्चों को पानी पिलाया। रमेश खटाना तहसीलदार गोविंदगढ़ प्रभारी कार्यक्रम ने बताया कि हर घर तिरंगा कार्यक्रम आयोजित किए जाने के अंतर्गत विभिन्न गतिविधियों का आयोजन में आज व्यवस्था की जिम्मेदारी नगरपालिका की थी, जहां ई ओ मौके पर नहीं थे। साथ ही पानी की व्यवस्था भी नहीं होने के कारण बच्चों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा। इसकी सूचना उपखंड अधिकारी को दी गई है। इस दौरान मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी गोविंदगढ़, प्रभारी एन एस एस, प्रभारी एन सी सी, प्रभारी स्काउट सहित अध्यापक मौजूद रहे। लेकिन अधिशासी अधिकारी नपा गोविंदगढ़, विकास अधिकारी बच्चू सिंह मीणा की अनुपस्थिति आज भी देखी गई, जो कि इन कार्यक्रम के सह प्रभारी नियुक्त किए गए हैं। कल के कार्यक्रम में भी वह उपस्थित नहीं थे। इसके अतिरिक्त चिकित्सा विभाग से कोई मेडिकल टीम भी इस दौरान वहां पर नहीं पहुंची।